जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं केमिस्ट्री का पार्ट चौदह मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं। रसायन विज्ञान क्लास ट्वेल्थ का सौ परसेंट पक्का पूरे नंबर दिलवा दूंगा। देखिए सत्तर में से पैंसठ नंबर आपका जो है ना एग्जाम में कोई नहीं रोक सकता है लाने से। दस सालों से पूछे जाने वाले प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो जितने भी प्रश्न मैंने लिख रखा है सभी प्रश्न को बारी बारी से आप देख लीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से जाकर के सब्सक्राइब कर लेना। अगर बेल आइकन को ऑल नहीं किया तो जल्दी से जाकर के बेल आइकन को ऑल कर लेना, क्योंकि ऐसी वीडियो जो ना आपको लगातार मिलती रहेगी फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ए टू जेड जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है जो कि सौ परसेंट पूरा मैं बता दूंगा। आपको क्या करना है, बस नोट कॉपी में नोट करते रहना है। देखिए फ्रेंड, पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक। यहाँ पर देखिए मैंने सबसे पहले लिखा है संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। संक्षिप्त टिप्पणी का मतलब होता है जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न आते हैं जिस पर टिप्पणी लिखने के लिए आ जाता है, टिप्पणी करने के लिए आ जाता है, वो प्रश्न मैंने पूरे पूरे सोलह प्रश्न लेकर के आया हूँ, जो कि सभी प्रश्न जो है ना बोर्ड एग्जाम में यानी चार मार्च के दिन आपके एग्जाम में जो है ना मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, यही प्रश्न जो है ना टपक से टपक जाएगा। तो पहला प्रश्न है हमारा ब्राउनी गति। ब्राउनी गति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है टिंडल का प्रभाव, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। जो प्रश्न मैं बता रहा हूं ना ये गारंटी है सौ परसेंट यही प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो तीसरा प्रश्न है प्रश्न नंबर तीसरा, यहां पर लिखा है हमने कोलाइडी विलयन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, या इस प्रकार से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, कोलाइडी विलयन किसे कहते हैं, टिंडल का प्रभाव किसे कहते हैं, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इस प्रकार से मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। आपको क्या करना है, सभी प्रश्न को अच्छे तरीके से तैयारी कर लेनी है, क्योंकि जो है ना सभी प्रश्न का तैयारी मैंने करवा भी दिया है। आपको सिर्फ क्या करना है, प्लेलिस्ट जाकर के चेक कर लेना, केमिस्ट्री का प्लेलिस्ट जाकर के चेक कर लेते हो ना तो सत्तर में से पैंसठ नंबर आपको लाने से कोई नहीं रोक सकता। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four क्या है, स्कंदन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या स्कंदन की परिभाषा बताइए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। पांचवा क्वेश्चन है पेप्टीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पेप्टीकरण किसे कहते हैं, इसका दो उदाहरण देकर के समझाइए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। इसके बाद देखिए प्रश्न नंबर छठा, प्रश्न नंबर छठा क्या है, विद्युत अपोहन किसे कहते हैं या अपोहन किसे कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न जितने भी बता रहा हूं सौ परसेंट गारंटी है, यही प्रश्न आपको जो है ना चार मार्च को बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सभी पर संक्षिप्त टिप्पणी अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेना। प्रश्न नंबर सात, प्रश्न नंबर सात क्या है, द्रव विरोधी कोलाइडी विलयन, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, सौ परसेंट यही प्रश्न आपको जो है ना देखने को मिलेगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, रक्षण, रक्षण किसे कहते हैं या रक्षण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। और लास्ट में एक ऐसी बात बताऊंगा ना जो सभी का प्रश्न अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, तो लास्ट तक जरूर बने रहना, क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न बता रहा हूं। जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है सभी प्रश्न मैं आज जो है ना बता देता हूं। अगर आपने चार मार्च से पहले पहले सभी वीडियो को अच्छे तरीके से देख लेते हो तो गारंटी है आप जो है ना बोर्ड एग्जाम में चार चांद लगा दोगे। तो सारे प्रश्न को अंत तक जरूर देखना।
देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, रक्षी कोलाइडी विलयन किसे कहते हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, 100% यही एग्जाम में आपको जो ना टपक से टपक जाएगा, तो अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, सभी प्रश्नों को लिख करके याद कर लेना। दसवां प्रश्न है, स्वर्ण संख्या किसे कहती है? स्वर्ण संख्या पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इस प्रकार से मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, सभी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिख लेना। अब देखिए प्रश्न नंबर ग्यारहवां, ग्यारहवां क्या कह रहा है, विद्युत कण संचलन किसे कहते हैं? तो विद्युत कण संचलन किसे कहते हैं, इस पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, सभी प्रश्नों को आपको क्या करना है, अपने नोट कॉपी में नोट करके इसके बारे में पढ़ लेना है, क्योंकि सभी प्रश्न का उत्तर भी मैंने करवा रखा है, उत्तर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, तो जाकर के केमिस्ट्री वाला प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेना। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर ट्वेल्थ, यानी कि बारहवां प्रश्न, ये कह रहा है कि एंजाइम उत्प्रेरक किसे कहते हैं, एंजाइम उत्प्रेरक का दो उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। एंजाइम उत्प्रेरक पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इस प्रकार से आपके एग्जाम में सौ परसेंट प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न बता रहा हूं, सभी प्रश्न का अपने नोट कॉपी में नोट जरूर करते रहना। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है, राउल्ट, राउल्ट का नियम लिखिए या राउल्ट पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, आपको क्या करना है, सभी प्रश्न को नोट कॉपी में नोट करके और जल्दी जल्दी इसको याद कर लेना चार मार्च से पहले पहले। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, परास दाब किसे कहते हैं? परास दाब पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इस प्रकार से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ये सभी प्रश्न जो ना 2023 में टपक से टपकने वाला प्रश्न है, यानी चार मार्च के दिन यही प्रश्न आपको जो ना देखने को मिलेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह क्या कह रहा है, यानी कि कोलराउश का नियम, कोलराउश का नियम लिखिए या कोलराउश पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सौ परसेंट यही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आपको क्या करना है, सभी प्रश्नों को नोट कॉपी में नोट करके अच्छे तरीके से याद जरूर कर लेना है। देखिए फ्रेंड, आज का लास्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, नर्न्स्ट समीकरण दीजिए या नर्न्स्ट समीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, आपको क्या करना है, सभी प्रश्नों को अच्छे तरीके से अपने नोट कॉपी में नोट करके अच्छे तरीके से याद कर लेना, क्योंकि ये प्रश्न जो है ना सौ परसेंट मैं गारंटी लेता हूं, यही प्रश्न जो है ना आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। तो देखिए मैंने बता दिया सत्तर में से पैंसठ नंबर आपको जो ना केमिस्ट्री में पूरा दिलवा दूंगा। तो आपको क्या करना है, जितने भी मैंने वीडियो बना रखा है प्ले लिस्ट में जाकर के आपको चेक कर लेना, क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न अगर आपने याद कर लिया ना तो चार चांद लगा दोगे बोर्ड एग्जाम में। और कुछ पॉइंटें बता रहा हूं, जो पॉइंट आपको समझ लेनी जरूरी होती है। देखिए फ्रेंड, इसमें मैं कुछ पॉइंटें बता रहा हूं, वो पॉइंट अगर आपने फॉलो कर लिया ना तो गारंटी है मार्क्स जो है ना एग्जामिनर फुल में से फुल मार्क्स आपको देंगे। तो आपको क्या करना है, जो तरीका मैं बता रहा हूं उससे फॉलो करना है। जैसे मान लीजिए ब्राउनी गति, ब्राउनी गति किसे कहते हैं, तो जिग जैग तरीके से जो गति करता है उसे ब्राउनी गति कहते हैं। तो देखिए जो भी गति है, जैसे टिंडल का प्रभाव हो गया जिस पर टिप्पणी लिखने के लिए आ जाता है, तो उसके बारे में तो लिखना ही है, प्लस उसके साथ ही साथ आपको क्या क्या करना चीज है। जैसे देखिए आपको करना है पहले चित्र, जिसमें चित्र बना हुआ है उसका डायग्राम अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेना। दूसरा पॉइंट क्या है, अगर आपका जो ना इसमें किसी का फॉर्मूला दिया हुआ है या समीकरण दिया हुआ है तो उस चीज को आपको क्या करना है, सूत्र लिख देना है। तीसरा चीज क्या है, उसके लास्ट का पॉइंट जो है ना, लास्ट में अगर उसका कुछ दिया हुआ है, मान वगैरह दिया है, मान दिया हुआ है वो मान आपको लास्ट में लिख देनी है। अगर ये तीनों चीज अगर आप करके आते हो ना बोर्ड एग्जाम में तो गारंटी है आपको जो है ना एग्जाम एग्जामिनर क्या करेंगे, फुल में से फुल मार्क्स देंगे। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगा होगा तो जल्दी से जाकर के एक लाइक कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से जाकर के सब्सक्राइब कर लेना। देन एक, एक ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर लेना। चलिए इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.